नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। आजकल Supreme Court और हाई कोर्ट के ऊपर दबाव बनाने के लिए विपक्षी पार्टियां एक नई स्ट्रेटजी के तहत काम कर रही है। नई रणनीति है इनके पास कि कैसे कोई मामला अगर हाई कोर्ट में जा रहा है किसी नेता के खिलाफ, अगर ये Supreme Court में जा रहा है किसी बड़े नेता के खिलाफ, तो उस पर दबाव कैसे बनाया जाए। यानी ये प्रेशर पॉलिटिक्स जो होता था राजनीति में, वो अब judiciary के खिलाफ चलने लगा है। और इसी के खिलाफ 21 पूर्व जज और तकरीबन 600 वकीलों ने CJIChandrachud को एक चिट्ठी लिखी है। 21 पूर्व जज, इसमें से 4 तो Supreme Court के पूर्व जस्टिस हैं जिन्होंने CJIChandrachud को एक लेटर लिखा है और जिसमें कहा है कि जिस तरीके से स्वतंत्र न्यायपालिका की छवि खराब करने की कोशिश की जा रही है, सेलेक्टिव तौर पर किसी भी फैसले की सराहना और आलोचना की जाती है और अपने फायदे के लिए कुछ राजनीतिक पार्टियां, कुछ नेता पूरे judiciary को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, ये सही नहीं है। ये लोकतंत्र के लिए खतरा है, न्यायपालिका के लिए खतरा है, इसलिए ऐसे प्रैक्टिस के ऊपर प्रतिबंध लगाना चाहिए। ये जो 21 पूर्व जजों ने चिट्ठी लिखी है उसमें 4 Supreme Court के पूर्व जज हैं, जिसमें Dinesh Maheshwari, justice retired Krishna Murari, justice retired Deepak Verma और जस्टिस रिटायर्ड एम आर शाह, ये 4 Supreme Court के पूर्व जस्टिस हैं जिन्होंने कहा है कि न्यायपालिका के साथ आजकल मजाक हो रहा है। इसके अलावा जो 17 और जज हैं पूर्व जज, वो सारे के सारे हाई कोर्ट के हैं, अलग-अलग हाई कोर्ट के, यानी 10 हाई कोर्ट के 17 पूर्व जजों ने भी लेटर लिखा है। टोटल 21 पूर्व जजों ने लेटर लिखा है। और ये 17 जो पूर्व जज हैं उसमें हाई कोर्ट दिल्ली के भी हैं, यानी दिल्ली, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, पंजाब, चंडीगढ़, सिक्किम और बॉम्बे हाई कोर्ट के ये जो पूर्व जज हैं उन लोगों ने भी इस लेटर में गंभीर आरोप लगाए हैं और इसकी वजह से CJIChandrachud की बेचैनी बढ़ गई है। और साथ ही इस बात पर Supreme Court में बवाल चल रहा है कि क्या सही मायने में परसेप्शन को बदलने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि सुनवाई अरविंद केजरीवाल के खिलाफ है और साजिश भी केजरी गैंग ही कर रहा है। सबसे ज्यादा जिसमें सहयोग कौन कर रहे हैं, वो सारे चोर लुटेरे की पार्टियों के नेता जिनको लगता है कि सीबीआई और ईडी का तो गलत इस्तेमाल किया जा रहा है, ये जो आरोप लगाते हैं, लेकिन इसके साथ ही judiciary पर भी सवाल उठाते हैं। अगर इनको जमानत मिलती है तो ये जीत का जश्न ऐसे मनाते हैं जैसे हमने सरकार से जीत हासिल कर ली, इसको पॉलिटिकल जीत मनाते हैं, और जिसके कारण judiciary के साख गिर रही है। और इनके विरोधी जो होते हैं ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि क्या Supreme Court या हाई कोर्ट का ये जो फैसला है ये विपक्ष के दबाव के कारण है, राजनीतिक दबाव के कारण है, लोगों के सेंटिमेंट के कारण है, या फिर सही में न्याय की जीत हुई है। ये कंफ्यूजन की स्थिति पैदा हो गई है। इन लोगों ने जो लेटर लिखा उसमें एक एक करके अलग-अलग सवाल उठाया है। उसमें एक सवाल सेलेक्टिव सराहना और सेलेक्टिव आलोचना की है। मतलब अभी जो स्थिति चल गई है कि अगर किसी पार्टी के या किसी पार्टी के नेता के पक्ष में अगर कोई फैसला Supreme Court से या हाई कोर्ट से आता है तो उसको आधार बनाकर या तो सरकार की आलोचना की जाती है और कोर्ट की सराहना की जाती है, या फिर कोर्ट के माध्यम से सरकार पर दबाव बनाया जाता है कि देखिए किस तरीके से सरकार ने हमें फंसाने की कोशिश की और उसका जवाब Supreme Court से मिला, हाई कोर्ट से मिला और हाई कोर्ट Supreme Court से राहत मिल गई। इस जीत को एक नया तरीका देने की कोशिश की जाती है, जिसमें उदाहरण हाल फिलहाल का है, क्योंकि अभी अरविंद केजरीवाल के खिलाफ सुनवाई Supreme Court में हो रही है और उसी Supreme Court पर दबाव बनाने की कोशिश पिछले एक सप्ताह से ज्यादा समय से की जा रही है। जब संजय सिंह का मामला Supreme Court के अंदर गया और उसे जमानत मिल गई क्योंकि ईडी के तरफ से उसका विरोध नहीं किया गया। ईडी ने कहा कि जितनी पूछताछ की जरूरत थी संजय सिंह से वो हमने पूरी कर ली है और आगे अगर जरूरत पड़ेगी तो फिर हम इन्हें कस्टडी में लेंगे, लेकिन तत्काल अभी इनकी कस्टडी की जरूरत हमें नहीं है, इसलिए इनकी जमानत का हम विरोध नहीं कर रहे हैं। लेकिन जब संजय सिंह बाहर आया तो पूरे AamAadmiParty ने एक मामला उठाया कि देखिए हाई कोर्ट से, लोअर कोर्ट से इनको कोई राहत नहीं मिली क्योंकि ये सेटिंग थी ईडी की, सीबीआई की। और जैसे ही Supreme Court में यह मामला पहुंचा, Supreme Court ने न्याय किया और संजय सिंह के खिलाफ तो कोई आरोप ही नहीं है, ये जमानत को।
आरोप से मुक्ति का एक तरीका बनाते हैं कि अगर जमानत मिली है इसका मतलब है कि आप बाहर जाओ, इसका मतलब यह नहीं है कि Supreme Court ने आपको क्लीन चिट दे दिया। अगर आपके खिलाफ मामला चल रहा है तो चलता रहेगा, Supreme Court ने आपको क्लीन चिट नहीं दी है, बस केवल जमानत दी है कि बेल पर आप बाहर जा सकते हैं, कुछ एक्टिविटी कर सकते हैं और जरूरत पड़ेगी तो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी को आप सपोर्ट कर सकते हैं, कोऑपरेट कर सकते हैं। लेकिन संजय सिंह ने इस पूरे मामले को ऐसे फंसाया कि फिर जब केजरीवाल के खिलाफ हाई कोर्ट में सुनवाई हुई, जो अरविंद केजरीवाल ने अपनी गिरफ्तारी को चुनौती दी थी हाई कोर्ट के अंदर, और उस सुनवाई के दौरान जब अरविंद केजरीवाल के खिलाफ सारे सबूत रखे गए और बताया गया कि इस पूरे मामले का किंगपिन तो अरविंद केजरीवाल है, इसके खिलाफ ऐसे ऐसे सबूत हैं, और जब हाई कोर्ट का फैसला आया तो उसके बाद AamAadmiParty ने लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस की। संजय सिंह, गोपाल राय, सौरभ भारद्वाज, आतिशी, ये सारे लोग, जस्मिन शाह जैसे लोग मीडिया से लेकर हर जगह पर, हर मंच पर यह बताने की कोशिश करते रहे कि हाई कोर्ट के फैसले से हम एग्री नहीं करते हैं, हाई कोर्ट ने जो सवाल उठाए हैं वो गलत है। हालांकि ये कोई बड़ी बात नहीं है, आप हाई कोर्ट के फैसले से एग्री नहीं करते हो इसलिए Supreme Court जाते हो, लेकिन फिर भी आपने इसके लिए उदाहरण क्या दिया? उदाहरण संजय सिंह के मामले में दिया कि देखिए संजय सिंह को निचली अदालत से जमानत नहीं मिल रही थी और जैसे ही Supreme Court गए वहां पर जमानत मिल गई। Supreme Court ने इन लोगों के सारे तर्क को खारिज कर दिया, जबकि Supreme Court ने ऐसा नहीं किया। Supreme Court की तरफ से तो ईडी के वकील को पूछा गया कि क्या आप जमानत का विरोध करते हैं। ईडी की तरफ से कहा गया कि इनकी जमानत पर हम कोई आपत्ति नहीं दर्ज करते, क्योंकि अब इनसे जो इंक्वायरी करनी थी, पूछताछ करनी थी, वो हमने कर ली है, आगे जब जरूरत पड़ेगी तो इनका इस्तेमाल करेंगे। लेकिन फिर भी Supreme Court के जज ने बार-बार यह कहा कि इस मामले को दूसरे मामले से न जोड़ा जाए, यह न कहा जाए कि अगर संजय सिंह को जमानत मिल गई तो शराब घोटाले में जितने आरोपी हैं, विजय नायर भी सामने आ जाए और कहे कि मुझे भी जमानत मिल जानी चाहिए क्योंकि संजय सिंह को जमानत मिली है। मनीष सिसोदिया आ जाए जिनका क्यूरेटिव पिटीशन कुछ दिन पहले रिजेक्ट हुआ, वो भी आकर कहें संजय सिंह को जमानत मिलने का मतलब मुझे जमानत मिलना चाहिए। ये सारे मामले इन लोगों ने उठाए और बार-बार ये कोशिश की कि लोगों के नजरिए में आए कि Supreme Court शराब घोटाले के मामले में संजय सिंह को जब जमानत दे सकती है तो फिर अरविंद केजरीवाल की पेशी होने वाली है, उन पर सुनवाई होने वाली है, Supreme Court ने डेट निर्धारित कर दी है, तो इस मामले में भी Supreme Court के ऊपर बाहर से पहले दबाव बनाओ कि इनके खिलाफ अप्रूवर के बयान के अलावा कोई और तो सबूत है नहीं, तो ऐसे में Supreme Court इन्हें क्लीन चिट दे दे, गिरफ्तारी को गलत ठहरा दे, क्योंकि पहले से एक और राजनीतिक दबाव सिर्फ केजरीवाल के तरफ से नहीं, उसकी पार्टी के तरफ से नहीं, बल्कि पूरे केजरी गैंग। ये केजरी गैंग इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इसमें जो रामलीला मैदान में शामिल होने वाले दूसरे नेता थे वो भी इस गैंग का हिस्सा बन चुके हैं। राहुल गांधी लेवल प्लेइंग की बात कर रहे हैं, शरद पवार कर रहे हैं, लालू प्रसाद यादव, तेजस्वी यादव कर रहे हैं, अखिलेश यादव कर रहे हैं। ये सारे लोग राजनीति को judiciary पर हावी होने की बात करते हैं और दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि देखो अरविंद केजरीवाल तो निर्दोष है, सिर्फ चुनाव के मद्देनजर चुनाव में AamAadmiParty को परेशान करने के लिए ये मोदी की सरकार ने इन्हें गिरफ्तार करवा लिया है। ये दबाव का मतलब है कि Supreme Court को मॉरली प्रेशराइज करो कि इन्हें जमानत मिलना या इनके गिरफ्तारी को इलीगल ठहराना जरूरी है। और यही सवाल इन 21 पूर्व जजों ने उठाए हैं कि कैसे पूरे के पूरे judiciary को बदनाम करने की कोशिश कुछ पॉलिटिकल पार्टियां अपने प्रोपेगेंडा के लिए, एजेंडा के लिए कर रही है और कुछ राजनेता जो हैं वो अपने आप को बचाने के लिए, पर्सनल इंटरेस्ट के लिए पूरे के पूरे न्यायपालिका की व्यवस्था को, उसकी स्वतंत्रता पर सवाल उठा रहे हैं। इसलिए इस पर ध्यान देना चाहिए कि आप किसी दबाव में आकर किसी को जमानत न दे, किसी को रिहा न करें, क्योंकि एक नहीं कई ऐसे सवाल उठे हैं। केजरीवाल को लेकर सवाल उठ रहे हैं, इससे पहले पवन खेड़ा को लेकर, उससे पहले तिस्ता सीतलवाड़ को लेकर, कई ऐसे बेल पर भी सवाल उठे हैं और कुछ फैसलों पर भी कि ये राजनीतिक पार्टियां जो है जब इनके पक्ष में फैसला आए, जैसे इलेक्टोरल बॉन्ड का फैसला आया तो सरकार उसमें थोड़ा विरोध कर रही थी और जब इनके पक्ष में फैसला आया तो इन्होंने ढिढोरा पीटना शुरू कर दिया, न्याय की जीत हुई, मोदी सरकार हार गई। लेकिन सरकार की तरफ से एक प्रतिक्रिया Supreme Court के फैसले के खिलाफ नहीं आई, न ही भारतीय जनता पार्टी ने Supreme Court के इस फैसले का विरोध किया। कहा इलेक्टोरल बॉन्ड जो पॉलिसी लाई गई थी उसका तरीका यह था, Supreme Court ने दूसरे मामले में यानी कि इंफॉर्मेशन को गुप्त रखने के आधार पर उस पॉलिसी को निरस्त किया है। हम Supreme Court के साथ हैं, हम चाहते हैं कि सारे के सारे बॉन्ड सारे लोगों के सामने आ जाएं, क्योंकि Supreme Court ने कहा है। लेकिन इसी तरीके से अगर कोई फैसला सरकार के समर्थन में आता है, जैसे आर्टिकल 370 पर, जैसे के कविता के बेल रिजेक्शन पर, जैसे केजरीवाल सिसोदिया के बेल रिजेक्शन पर, इन सब मामलों में जब फैसला इनके खिलाफ आता है तो ये जमकर आलोचना करने लगते हैं, मंचों पर बोलते हैं कि देखो कैसे पूरे के पूरे तंत्र को पीएम मोदी ने अपने कब्जे में कर लिया है। इस बात को ध्यान रखना चाहिए किसी भी फैसले पर सुनवाई के दौरान। और इससे पहले 600 वकीलों ने भी CJIChandrachud को एक लेटर लिखा था और उस चिट्ठी में कहा गया था कि जिस तरीके से न्यायपालिका को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है और इस पर दबाव बनाने की कोशिश की जा रही है, कुछ जज साहब जिस तरीके से दबाव में आ जाते हैं वो सही नहीं माना जा सकता। इसलिए सबूतों के आधार पर न्याय कीजिए, किसी दबाव में आकर कोई फैसला न लीजिए। और ये ऐसे समय में आया है जब अरविंद केजरीवाल के खिलाफ सुनवाई हो रही है Supreme Court के अंदर और Supreme Court के ऊपर बड़ा दबाव है इस बात को लेकर कि सारे विपक्षी राजनीतिक पार्टियां ये कह रही है केजरीवाल को जेल भेजने के पीछे का कारण है राजनीतिक दबाव, ये चुनाव के समय ऐसा किया गया है। लेकिन high court ने तो केजरीवाल के खिलाफ फैसला दिया, अब Supreme Court के ऊपर ये जो प्रेशर पॉलिटिक्स, ये दबाव बनाने की कोशिश कामयाब रहती है या फिर इसके खिलाफ जाती है, ये तो सवाल इन 600 वकीलों ने उठाया, 21 पूर्व जजों ने उठाया है, इस पूरे गैंग के खिलाफ इसकी साजिश का पर्दाफाश किया है। अब CJIChandrachud क्या करते हैं आगे, ये दो जजों की बेंच जो संजीव खन्ना के नेतृत्व में है, दीपांकर दत्ता के नेतृत्व में है, ये दोनों क्या फैसला देते हैं इस पर निर्भर करता है कि Supreme Court में दबाव है या फिर न्याय की जीत हो रही है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।